आज हमें चुचुन्दर यानि लंबे मुह वाले चूहे का बेबी मिला बिचारा अकेला बाहर बारिश में भीगा मिला रात भर भीगता रहा होगा इसकी आँखे भी नहीं खुली थी इसे घर ले गए इसको टोकरी में रखा, कपड़े से साफ किया और इंजेक्शन की मदद से इसे फीड कराई यदि आपको भी अपने बगीचे में शिशु चचुन्दर का घूंसला मिले तो उनकी देख भाल के लिए कुछ सामान या दिशा निर्देश इस प्रकार है उन्हें गर्म रखें बेबी शिशु तापमान में होने वाले बदलावों के प्रती बहुत समवेदन शील होते हैं उन्हें गर्म रखने के लिए उन्हें एक छोटे कंटेनर में रखें जिसमें टिश्यू या मुलायम कपड़े जैसे नरम गर्म बिस्तर हों आप कंटेनर के आधे हिस्से के नीचे कम तापमान पर हीटिंग पैड भी लगा सकते हैं सुनिश्चित करें कि अगर उन्हें बहुत गर्मी लगे तो उनके पास एक ठंडा क्षेत्र हो जहां वे जा सकें पोशन प्रदान करें शिशु शूज मानसाहरी होते हैं और उन्हें कीडों, क्रिमियों और अन्य छोटे अक्षेरों की जीवों के आहार की आवश्चक्ता होती हैं आप उन्हें गीले बिल्ली या कुत्ते के भोजन, बारिक कटा हुआ मानस या उच प्रोटीन सामगरी वाले सकते हैं आपको उन्हें खिलाने के लिए एक छोटी सी सिर्ण या ट्रोपर का उप्यो करने की आवश्यक्ता हो सकती हैं सुनिश्चीत करें कि पानी उनके मूह में जबरदस्ती न डालें, ताकि वे घुट न जाएं उन्हें गाय का दूध न पिलाना महत्वपूर्ण हैं क्योंकि वे लैक्टोज असहिश्णु हैं हाँ आप चाहे तो मदर डेरी का मिल्क पीला सकते हैं मिल्क को गरम करें फिर उसे ठंडा करें जब मिल्क ज्यादा न ठंडा और न ज्यादा गरम हो जाए तब इंजेक्शन की मदद से बेबी को फीड कराए सावधानी से संभालें चच्छूंदर बहुत नाजुक जानवर होते हैं इसलिए उन्हें बहुत ही सावधानी से और कम से कम संभालें ताकि उन्हें तनाव न हो खुद को बचाने और किसी भी बीमारी के संक्रमन के जोखिम को कम करने के लिए दस्ताने पहनना सबसे अच्छा है पेशेवर मदद लें यदि संभव हो तुस्थानिये वन्यजीव, उनरवासकरता या जंगली जानवरों की देखभाल में अनुभव रखने वाले पशु चिकित्सक से संपर्ख करने का प्रयास करें वे शिशु छच्छूंदरों की विशिष्ट आवशक्ताओं के अनुरूप अधिक विशिष्ट देखभाल और सलाह प्रदान करने में सक्षम होंगे याद रखें, जंगली जानवरों की देखभाल करना चुनौती पूर्ण हो सकता है और लक्ष हमेशा उन्हें उनकी मा से फिर से मिलाना या उन्हें जीवित रहने का सबसे अच्छा मौका प्रदान करना होता है या सुनिश्चित करना महत्वपूर्ण है कि जब आप मदद मांगते हैं या उनकी देखभाल करते हैं तो शिशू छचुंदरों को शांत, गर्म और सुरक्षित वातावरण में रखा जाता है और दिन भर में 4-5 बार शिशू को फीड कराते रहे इसी प्रकार यदि आप को चुहे का शिशू मिले या गिलहरी का उनकी देखभाल ठीक ऐसे ही करनी है जीवन बचाए खुशी पाए प्रॉंदरों को प्रॉंदरों को चुहे करने को फेसे ही जाए करने को शाल वाए फेसे ही का शोट नादब रखुश्ट पाए झाल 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 झाल